तो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? मैं प्रियंका और Priyanka's foodandart में आपका स्वागत है। आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ बेहतर सा नाश्ता जिसको आप घर के सामान से ही बना सकते हैं। कच्चे आलू और गेहूं के आटे से बना ये नाश्ता बहुत ही टेस्टी लगता है। इसके लिए मैंने लिए हैं दो कच्चे आलू। कच्चे आलू लिए हैं, मीडियम साइज़ के लिए हैं और इसको हमें करना है ग्रेट। जो बारीक साइड होती है कद्दूकस की, उससे हमें इसको ग्रेट करना है। और इस तरह से आप दो आलू और अपनी फैमिली मेम्बर्स के हिसाब से जितनी भी क्वांटिटी में आप बनाना चाहते हैं उस हिसाब से आलू की मात्रा बढ़ा सकते हैं। इस तरह से सारे आलू को आप ग्रेट कर लें। और दो आलू मैंने मीडियम साइज़ के लिए हैं, इनको मैंने ग्रेट कर लिया है। अब इसमें मैं डालूंगी एक कटोरी गेहूं का आटा। गेहूं का आटा वही है जो आप डेली यूज़ में यूज़ करते हैं, चपाती बनाते हैं, पूड़ी बनाते हैं, पराठे बनाते हैं। और इसमें डाल दी है मैंने एक चम्मच कुटी मिर्च, एक चम्मच डाला है नमक टेस्ट अकॉर्डिंग, एक चम्मच धनिया पाउडर और एक चम्मच सौंफ पाउडर। सौंफ थोड़ी सी दरदरी कुटी हुई होती है, उसको मैंने डाला है। और इसके बाद मैं रेड चिली पाउडर डाल रही हूँ। एक चम्मच भर के मैंने रेड चिली पाउडर डाला है। हल्दी बिल्कुल जरा सी, बहुत कम, और एक हरी मिर्ची कट करके इसमें मैंने डाल दी है। थोड़ी सी अदरक कस के डाल दी है और थोड़ी सी काली मिर्ची, बहुत जरा सी काली मिर्ची डाली है और जरा सी हींग भी डाली है मैंने इसमें। और इसको सारे मसाले को अच्छे से हम मिक्स कर देंगे। इसमें ना कोई मैंने Oil डाला है, ना इनो डाली है और ना ही दही डाला है। फिर भी ये नाश्ता इतना टेस्टी बनेगा कि आप इसको ज़रूर बनाएंगे और हर बार बनाएंगे और फटाफट से बन जाता है। और ये बहुत ही ज़्यादा हेल्दी भी है क्योंकि गेहूं के आटे से बना है और बहुत ही कम Oil में इसको मैं बनाने वाली हूँ और घर के सामान से ही। तो फ्रेंड्स, इसमें मैं डाल रही हूँ अब थोड़ा सा पानी, क्योंकि इसको हमें आटे की तरह नहीं गूंथना है, इसको हमें एक पकोड़े के बैटर की तरह तैयार करना है, घोल टाइप में तैयार करना है। पकोड़े का घोल थोड़ा ज़्यादा पतला होता है, इसकी कंसिस्टेंसी इस तरह से रखनी है कि आप देखिएगा जिस तरह से मैं रखने वाली हूँ आपको उसी तरह से इसको बनाना है। पानी डाल डालकर अच्छे से आप इसको मसल मसल के पूरा अच्छे से इसको पतला कर लेंगे। पानी की जितने पानी की ज़रूरत है उतना ही पानी आप डालेंगे, बस देखते जाएंगे, पानी एक साथ नहीं डालेंगे, थोड़ा थोड़ा करके ही हम इसमें पानी डालेंगे और अच्छे से एक ही दिशा में इसको फेंटते हुए आप इस तरह से इसका घोल तैयार कर लेंगे। आप कुछ भी इसमें प्याज भी ऐड करना चाहते हैं तो प्याज भी और ऐड कर सकते हैं, गार्लिक ऐड करना चाहते हैं गार्लिक भी ऐड कर सकते हैं। बाकी इसका टेस्ट बहुत ही मस्त टेस्ट आपको लगने वाला है। जो लोग मैदा नहीं खा पाते, ब्रेड नहीं खा पाते, उनके लिए बहुत ही अच्छा ऑप्शन है। अब मैंने लिया है एक तवा और बहुत कम Oil में मैं इसको बनाने वाली हूँ, इसलिए बहुत ज़रा सा Oil मैंने लगाया है। आप चाहें तो थोड़ा सा Oil की मात्रा इसमें बढ़ा सकते हैं, थोड़ा सा, और चाहे तो आप बहुत ज़्यादा Oil खाना पसंद करते हैं तो आप डीप फ्राई भी कर सकते हैं।
और जो भी फ्राई पैन कुछ भी आप ले रहे हैं उस पर Oil लगा लीजिए ज़रा सा और इस तरह से एक एक स्पून बैटर लेकर इस तरह से आप इस पर फैला दीजिए। थोड़ा सा इसको आप फैला देंगे, थोड़ा सा बड़ा कर देंगे इसको ताकि ये सिकने में आसानी रहे और बहुत अच्छी से ये क्रंची सा थोड़ा बने। थोड़ा मोटा रखेंगे आप तो उसको सिकने में भी टाइम लगेगा और क्रंची भी नहीं बन पाएगा। तो इस तरह से आप इसको जितने आपके पैनकेक्स आ सकते हैं एक तवे पर, एक फ्राई पैन में, उतने आप बना लेंगे। अभी मैंने इस पर थ्री रखे हैं क्योंकि थोड़ी सी प्रॉब्लम आती है इनको पलटने में। और अभी आपको कुछ नहीं करना है, जब ये नीचे से सिक जाए तभी आपको इनको पलटना है। तो आप थोड़ी देर वेट करेंगे। गैस की फ्लेम हमारी मीडियम है और आप भी मीडियम ही फ्लेम पर इनको सेकेंगे। अब देखिए थोड़ा सा ऊपर से ये पकने पे आ गया है, तो अब आप इसको पलट देंगे। देखिए आराम से हट गया ना बिल्कुल भी। ये नॉन स्टिक तवा है, आप यदि लोहे के तवे पर बना रहे हैं तो थोड़ा सा Oil ज़्यादा यूज़ करें। तो इस तरह से अब एक चम्मच में Oil लेकर मैं इसके ऊपर भी डाल दूंगी ज़रा ज़रा सा, जिससे दूसरी साइड से जब वो सिके तो बहुत अच्छे से क्रंचीपन इसमें आ जाए। और इस तरह से अब मैं इनको पलट दूंगी। बहुत आराम से ध्यान से आप पलट दीजिए क्योंकि दूसरी साइड से थोड़ा कच्चा है अभी, तो इस हिसाब से आप पलटेंगे। और यकीन मानिए फ्रेंड्स, ये रेसिपी बहुत ही मस्त है और फटाफट बनने वाला नाश्ता है। ये बहुत जल्दी बन जाता है और एक साथ एक तवे पे फोर या फाइव आ जाते हैं। और चौड़ाई आप उस हिसाब से बना सकते हैं, आप थोड़े छोटे भी बना सकते हैं, थोड़े बड़े भी बना सकते हैं और बच्चों के लिए आप अलग-अलग शेप में भी बना सकते हैं। मिर्ची, नमक सब आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डालिए और आप इसको ज़रूर ट्राई कीजिएगा। बहुत ही टेस्टी नाश्ता है ये, चटपटा सा और बहुत कम समय में बनने वाला। कुछ भी ऑप्शन नहीं है आपके पास तो तुरंत आप ये बना सकते हैं। आज नाश्ते की जो रेसिपी मैंने आपको बताई है ये आपको बहुत पसंद आने वाली है और आप इसको ज़रूर ट्राई करने वाले हैं, मुझे पता है। तो आप इसको जब ट्राई करेंगे ना तभी आप इसका टेस्ट जान पाएंगे। तो फ्रेंड्स आप इस तरह से पलटते हुए इनको आप सेक लीजिए जितना क्रंची आप चाहते हैं। आप चाहे तो ढककर भी सेक सकते हैं, लेकिन ढककर सेकने से थोड़े से सॉफ्ट हो जाते हैं, नरम हो जाते हैं, तो खाने में इतना मज़ा नहीं आता है। और थोड़े से क्रंची आप इनको बनाएंगे तो बहुत अच्छे लगेंगे। ये हमारे सारे तैयार हो चुके हैं। अब आती है प्लेटिंग की बारी और इस तरह से किसी भी प्लेट पर आप इस अच्छे से इनको एक के ऊपर एक इस तरह से रख दीजिए, जिसे दिखने में भी सुंदर लगे। और हरी चटनी के साथ और सॉस के साथ आप इनको सर्व करें। आप दही के साथ भी खा सकते हैं और बहुत ही अच्छे ये लगते हैं खाने में। आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा और मुझे कमेंट करके आप ज़रूर बताइएगा कि जब आपने इनको ट्राई किया तो आपको कैसे लगे टेस्ट में ये और आपकी फैमिली में कैसे लगे। तो फ्रेंड्स आज की मेरी ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा, चैनल पर नए आए हैं तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर दीजिएगा ताकि मेरी आने वाली हर वीडियो सबसे पहले आपको मिल सके।
और आपने अपनी फैमिली और फ्रेंड्स के साथ शेयर किया कि नहीं है अभी तक, तो प्लीज़ जल्दी से उठाइए अपना व्हाट्सएप और शेयर कर दीजिए फटाफट से मेरे इस चैनल को। और आपका सपोर्ट मुझे ऐसे ही मिलता रहे। Thank you. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में ऐसी ही चटपटी सी, कुरकुरी सी, अमेजिंग सी रेसिपी के साथ। वीडियो में लास्ट तक बने रहने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया। Thank you.